हम अपनी यूआ पीडी के सामर्थकिक चर्चा अक्सर करते रहते हैं। आज खेल कुद एक ऐसा क्षेत्र है जहां अमारे यूआ निरंतर नई सफ़ताएं हासिल कर रहे हैं। मैं आज मन की बात में एक ऐसे टूर्नामेंट की बात करूंगा जहां हाली में हमारे खिलाडियों ने देश का पर्चम लहराया है। कुछी दिनों पहले चीन में वर्ल यूनिवर्सिटी गेम्स हुए थे। इन खेलों में इस बार भारत की बेस्ट एवर परफॉर्मंस रही है। हमारे खिलाडियों ने कुल 26 पदक जीते जिन में से 11 गोल्ड मेडल थे। आपको ये जानकर अच्छा लगेगा कि 1959 से लेकर अब तक जीतने वर्ल यूनिवर्सिटी गेम्स हुए हैं उनमें जीते सभी मेडल्स को जोड़ दें तो भी ये संख्या 18 तक ही पहुंचती है। इतने दसकों में सिर्फ 18 जबकि इस बार हमारे खिलाडियों ने 26 मेडल जीत लिये। इसलिए वर्ल यूनिवर्सिटी गेम्स में मेडल जीतने वाले कुछ युवां खिलाडी विद्यार थी। इस समय फोन लाइन पर मेरे साथ जुड़े हुए हैं। मैं सबसे पहले इनके बारे में आपको बता दूँ। आपसे बात करके बहुत अच्छा लग रहा है। आईए हम अभिदन्य से बात करते हैं। नमस्ते सर। बताइए अपने विशे में। सर मैं प्रापर कॉलापूर महराष्टर से हूँ। मैं शूटिंग में 25-meter sports pistol और 10-meter air pistol दोने इवेंट करती हूँ। मेरे मातापिता दोनो एक high school teacher है। तो मैंने 2015 में शूटिंग स्टार्ट किया। जब मैंने शूटिंग स्टार्ट किया। तब उधर कॉलापूर में उतनी facilities नहीं मिलती थी। बस से ट्रावल करके कुलापूर जाने के लिए 1.5 गंटा लगता है। तो वापस आने के लिए 1.5 गंटा और 4 गंटे के ट्रेनिंग। तो ऐसे 6-7 गंटे तो आने जाने में और ट्रेनिंग में जाते थे। तो मेरी स्कूल भी मिस होती थी। तो फिर ममी पापा ने बोला कि बेटा एक काम करो, हम आपको साइटेड संडे को लेकर जाएंगे शूटिंग रेंज के लिए। और बाकी टाइम आप दूसरे गेम्स करो। तो मैं बहुत सारे गेम्स कर दी थी बचपन में। क्योंकि मेरे ममी पापा को दोनों को खेल में काफी रूची थी लेकिन वो कुछ कर नहीं पाया है। फाइनेंशल सपोर्ट उतना नहीं था और उतनी जानकारी भी नहीं थी इसलिए। मेरी माता जी का बड़ा सपना था कि देश को रिप्रेजेंट करना चाहिए। और फिर देश के लिए मेडल भी जीतना चाहिए। तो मैं उनकी ड्रीम कमलेट करने के लिए बच्छपन से काफी खेल कुद में रूची लेती थी। और फिर मैंने ताइकॉंदो भी किया है। उसमें भी ब्लाक बेल्ट हूँ और बॉक्सिंग, जुदो, और फेंसिंग, और डिस्कस थ्रो इसे बहुत सारे गेम करके फिर मैं 2015 में शूटिंग में आग रही। फिर दो-तीन साल मैंने बहुत स्ट्रगल किया। और फिर्स टाइम मेरा युनिवसिटी चैंपियंशिप के लिए मलेशिया सेलेक्शन हो गया। और उसमें मेरा ब्रॉंज मेडल आया। तो उदर से अक्चुली मुझे पुष मिला। फिर मेरे स्कूल ने मेरे लिए एक शूटिंग रेंज बनवाई। फिर मैं उदर ट्रेनिंग कर दी थी। और फिर उन्होंने मुझे पूने भीज दिया, ट्रेनिग करने के लिए। तो यहां पर गगननारंग स्पोर्ट्स फांडेशन है, गंफर ग्लोरी. तो मैं उसी के यांडर ट्रेनिंग कर रहे हूं अभी। गविन सर ने मुझे काफी सपोर्ट किया और मेरे गेम के लिए बढ़ावा दिया.